अगर आप इस चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो इस वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। और दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि मैं इस d ten को d hundred से कंपेयर करूं या और किसी भी home theatre से कंपेयर करूं तो आप इस वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिए। कमेंट में मुझे बताइए कि आप इसकी किसके साथ फाइट क्लब वीडियो चाहते हैं, तो मैं उसकी फाइट क्लब वीडियो भी बना दूंगा। चलो दोस्तों, AKS में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में आप लोग sony के d ten model की sound test करने वाला दोस्तों। और उससे पहले कुछ बातें बता दूं, यहाँ पे जो ऊफर मिलता है आपको वो होता है सिक्स पॉइंट थ्री इंचेस का ऊफर है, thirty two watts R M S का है। और जो स्पीकर्स मिलते हैं वो आपको three point one four inches के स्पीकर्स है, nine point five watts R M S के। तो जो टोटल आउटपुट होती है वो आपको होती है seventy watts R M S की। तो चलिए दोस्तों कुछ गाने बजाते हैं, फिर मैं आपको बताता हूँ दोस्तों इसकी बेस क्वालिटी क्या है, क्लैरिटी क्या है, लाउडनेस क्या है, सारी चीज़ें मैं आपको बता दूंगा जिससे आपको आसानी होगी इस प्रोडक्ट को खरीदने में।
All you have to do is stay a minute, just take your time. The clock is ticking, so stay.
तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं लाउडनेस की। तो यहाँ पे जो लाउडनेस है वो आपको एक्चुअली बहुत ही काफ़ी अच्छी है, क्योंकि अगर आपके रूम अगर दस दस की है या दस बारह की तो उसमें जो आपको लाउडनेस आएगी वो काफ़ी बढ़िया आएगी। और यहाँ पे जो स्पीकर्स है दोस्तों, स्पीकर्स के जो वायर्स है वो दस फीट करीब के दिए हुए हैं। तो इससे क्या होगा, आपको रूम में आप चारों तरफ रूम लगा सकते हो स्पीकर्स को, यानी कि दो स्पीकर्स को आप प्लेस कर सकते हो रियर में और दो को फ्रंट में। तो इससे क्या होगा, जो साउंड आएगी वो चारों तरफ से आएगी। हालांकि यहाँ पे आपको सराउंड साउंड नहीं आएगी, क्योंकि यहाँ पे आपको four point one स्पीकर्स मिलते हैं, ना ही यहाँ पे आपको फाइव पॉइंट वन इनपुट मिलता है, ना ही फाइव पॉइंट वन आउटपुट मिलता है। तो जो साउंड आएगी वो चारों तरफ से आएगी, बट जो साउंड की लाउडनेस है वो काफ़ी अच्छी है एक दस बारह रूम के हिसाब से।
Darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes.
और दोस्तों बात करते हैं क्लैरिटी की। तो क्लैरिटी जो आपको sony home theatre देते हैं, जो sony ब्रांड देता है आपको, वो दूसरे किसी भी ब्रांड में नहीं मिलती आसानी से, क्योंकि यहाँ पे जो बजट है यार वो करीब छः हज़ार रुपये का है। d ten का जो प्राइस रेंज है वो छः हज़ार रुपये का है। उस रेंज में दूसरे ब्रांड्स जो बड़े ब्रांड्स हैं वो आते नहीं, और जो नॉर्मल ब्रांड्स है उसमें इस तरह की क्लैरिटी आपको मिलती नहीं। तो क्लैरिटी के मामले में आप निश्चिंत रहे कि आपको जो क्लैरिटी मिलेगी वो काफ़ी बढ़िया मिलने वाली है sony d ten model में।
और रही बात आपको बेस क्वालिटी की यार, तो जो बेस है इसका सिक्स पॉइंट थ्री इंच का ऊफर लगाया गया, बत्तीस वाट्स आर एम एस का है। तो जो ऊफर की इफेक्ट है, जो थम्पिंग इफेक्ट है बेस की, तो वो काफ़ी बढ़िया और काफ़ी क्लियर है। यहाँ पे जो थम्पिंग इफेक्ट आएगा वो बहुत ही ज़बरदस्त आता है। अगर सिक्स थाउजेंड के अंदर बजट है या सिक्स थाउजेंड से भी ऊपर बजट है और अगर आपको पसंद है ये D ten model base के लिए, क्लैरिटी के लिए, तो आप इसको जोर से परचेस कर सकते हैं। बट अगर आपको चाहिए बेस कंट्रोल, ट्रेबल कंट्रोल, तो वो आपको इस प्रोडक्ट में नहीं मिलने वाली। यहाँ पे कुछ खामियां है दोस्तों। पहले तो यहाँ पे आपको डिस्प्ले वगैरह कुछ भी नहीं मिलता है। रिमोट में बहुत ही मिनिमम फंक्शंस दिए गए हैं। हालांकि आपको जो वॉल्यूम है उसकी आपको इंडिकेशन भी नहीं पता चलेगी यार कि वॉल्यूम फुल पे है, कितना है, मतलब मीडियम पे है, ये कुछ भी आपको पता नहीं चलता। जब फुल हो जाता है तो वो बस ब्लिंक करता है, इसका मतलब वो फुल हो गया। तो यहाँ पे ये कुछ सारी चीज़ें हैं। प्लस यहाँ पे आपको फोर पॉइंट वन स्पीकर्स मिलता है, five point one input output कुछ भी नहीं मिलता है। और यहाँ पे इनपुट देखें तो आपको बस यू एस बी का इनपुट मिलता है। यहाँ पे आपको एफ एम भी नहीं मिलती है। यहाँ पे एक ऑक्सिलरी इनपुट मिलता है थ्री पॉइंट फाइव एम एम का और एक डी वी डी इनपुट मिलती है। और यहाँ पे आपको सारी चीज़ें ब्लूटूथ वगैरह कुछ भी नहीं मिलती है। तो अगर आपको ब्लूटूथ चाहिए, बेस कंट्रोल चाहिए, ट्रेबल कंट्रोल चाहिए, डिस्प्ले चाहिए, तो ये प्रोडक्ट आपके लिए नहीं है। आपको दूसरे ब्रांड्स में जाने पड़ेंगे, क्योंकि यहाँ पर sony के जो भी प्रोडक्ट्स है, d hundred भी है तो उसमें बस ब्लूटूथ है, वहाँ पे ये सारी चीज़ें आपको नहीं मिलेगी, बेस ट्रेबल कंट्रोल। तो अगर sony के फ़ैन हो, sony के प्रोडक्ट्स लेना चाहते हो और d ten model पसंद है, ये सारी चीज़ें छोड़ के, बेस ट्रेबल को छोड़ के, तो आप d ten ले सकते हैं। काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है और सही प्रोडक्ट है और sony की है, तो उस हिसाब से निश्चिंत रहिए। और बस इतना ही है दोस्तों। अगर d ten पसंद है तो आप ज़रूर से इसको ले सकते हैं। तो दोस्तों ये थी मेरा आपको sound test sony के d ten model की। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इसको जरूर से लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए, नीचे कमेंट कीजिए दोस्तों। धन्यवाद, जय माता दी।